नमस्कार दोस्तों, आप लोग का फिर से बहुत बहुत स्वागत है StudyFind में। मैं हूं आपके साथ Amarjeet Kumar. दोस्तों, हम लोग जो है पिछले वाले video में बिहार सामान्य ज्ञान से संबंधित जो है 350 question को देख रहे थे। उसमें जो है दोस्तों हम लोग जो है कल वाले video में क्वेश्चन नंबर 50 तक देख लिया था। और दोस्तों आज हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर इक्यावन से क्वेश्चन नंबर 100 के बीच जो है देखने वाले, यानी कि दोस्तों आज हम लोग जो है यानी कि 50 question को देखने वाले। और दोस्तों आप लोग के लिए होमवर्क है, ये है होमवर्क। इस video में बताए गए सभी 50 question को याद कर लीजिएगा और शाम 7 बजे आप जो है आइएगा, वहां पे आप लोग का जो है परफॉर्मेंस शानदार होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर पहला करा दोस्तों, बिहार में उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा कब दिया गया था? दोस्तों आप लोग को प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 5 सेकेंड का टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसकी जो है स्थापना मतलब कि जो है दर्जा दिया गया था 1980 को। Option number A correct answer हो जाएगा। इसमें करा दोस्तों, बिहार का चर्चित गंगाजल की घटना किस जिले से संबंधित है? तो वह जो है दोस्तों भागलपुर जिले से संबंधित है। और दोस्तों इसी पर जो है, इसी घटना पर जो है गंगाजल मूवी भी बना हुआ है। तो इसका answer option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें करा दोस्तों, बिहार में बहुचर्चित गंगाजल की घटना कब घटी थी? तो वह जो है दोस्तों 1980 को घटी थी। Option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें करा दोस्तों, महात्मा गांधी सेतु पुल का उद्घाटन कब हुआ था? तो वह जो है दोस्तों उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को महात्मा गांधी सेतु पुल का उद्घाटन हुआ था। Option number B correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें करा दोस्तों, बिहार में अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में सांप्रदायिक दंगे कहाँ हुए थे? तो वह जो है दोस्तों भागलपुर में हुए थे। कहाँ दोस्तों? भागलपुर में हुए थे। ठीक है, तो इसका जो है दोस्तों ऑप्शन जो है नीचे दिया हुआ है। चलिए, तो इसका जो है आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भागलपुर में हुए थे। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार के बोधगया में स्थित महाबोधि मंदिर विश्व विरासत घोषित जो है कब किया गया था? तो वह जो है दोस्तों 2002 में जो है घोषित किया गया था। Option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार के जहानाबाद में जेल लूट की घटना कब घटी थी? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 13 नवंबर 2005 को घटी थी। Option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार में 20 जुलाई 1937 को डॉक्टर श्रीकृष्ण के नेतृत्व में कांग्रेस मंत्रिमंडल बनने पर विधानसभा अध्यक्ष किसे चुना गया था?
तो वह जो है दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number C professor Abdul Bari को जो है चुना गया। तो option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, वह प्रथम भारतीय जिसे हाउस ऑफ लॉर्ड्स और प्रीवी काउंसिल हेतु सदस्यता प्रदान की गई थी। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number A Sachchidanand Sinha, option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार के प्रथम कांग्रेस राज्य मंत्रिमंडल के वित्त मंत्री कौन थे? और दोस्तों ऑप्शन आप लोग के सामने दिया हुआ है। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number B Anugrah Narayan Singh, option number B correct answer हो जाएगा अनुग्रह नारायण सिंह। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, देश के उप प्रधानमंत्री बनने वाले बिहार के थे। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number B Babu Jagjivan Ram, option number B correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि श्री कृष्ण सिंह को जो है बिहार केसरी के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका answer option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, राष्ट्रवादी क्रांति खुदीराम बोस को मुजफ्फरपुर बम कांड के उपरोक्त कहां गिरफ्तार किया गया था? तो इसको जो है दोस्तों पूसा रोड स्टेशन समस्तीपुर में गिरफ्तार किया गया था। Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार के बिहार के किस राष्ट्रवादी क्रांतिकारी नेता से भगत सिंह मिलने कई बार हाजीपुर आए थे? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number B Batukeshwar Dutt, option number B correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है उन्नीस सौ उनतीस के दिल्ली सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में भगत सिंह के साथ बम फेंकने वाले बटुकेश्वर दत्त जो है कहाँ के निवासी थे? तो वह जो है दोस्तों पटना बिहार के निवासी थे। Option number A correct answer हो जाएगा, पटना के निवासी थे बटुकेश्वर दत्त। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, विश्व के प्रथम खगोल शास्त्री महान गणितज्ञ ज्योतिष के प्रकांड विद्वान आर्यभट्ट का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों उसका जो है जन्म हुआ था दोस्तों यानी कि कुसुमपुर पटना में हुआ था। Option number A correct answer हो जाएगा, कुसुमपुर पटना में। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार से संबंधित व्यक्ति कौन है?
तो दोस्तों बिहार से जो है संबंधित व्यक्ति है वह कनाद भी हैं, श्रवण ऋषि भी हैं और ऋषि गौतम हैं और आर्यभट्ट है। यानी कि दोस्तों सभी जो है यह बिहार से ही संबंधित व्यक्ति हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक से अधिक सही है। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है प्रसिद्ध भारतीय दार्शनिक तथा अध्ययन अद्वैत वेदांत के प्रतिपादक वाचस्पति मिश्र कहाँ के निवासी थे? तो वह जो है दोस्तों दरभंगा जिला के निवासी थे। Option number C correct answer हो जाएगा, दरभंगा जिला के निवासी थे। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है हिंदी के प्रसिद्ध कहानीकार फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म किस गांव में हुआ था? तो दोस्तों इसका जो है जन्म हुआ था दोस्तों आप लोग के सामने इसका ऑप्शन दिया हुआ है, मैं जो हूँ ऑप्शन दिखाने में लेट कर दिया दोस्तों। तो इसका जो है दोस्तों आंसर हो जाएगा option number C D, Aurahi Hingna में हुआ था। Option number D correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है राष्ट्रकवि के नाम से विख्यात रामधारी सिंह दिनकर का जो है जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों उसका जो है जन्म हुआ था दोस्तों सिमरिया घाट में, यानी कि option number A correct answer, Simaria ग्राम में हुआ था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं। इसमें कह रहा दोस्तों भोजपुरी का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि भोजपुरी का जो है शेक्सपियर वह जो है भिखारी ठाकुर को जाना जाता है। Option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार के किस महान क्रांतिकारी नेता की दाह संस्कार भगत सिंह के समाधि के बगल में किया गया है? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number C Batukeshwar Dutt. Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है औदंतीपुर बिहार शरीफ महाविहार कब मतलब जो है कैसे नष्ट हुआ था? तो वह जो है दोस्तों बख्तियार खिलजी के आक्रमण से नष्ट हुआ था। Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है राजगीर, राजगीर में स्थित धृतकूट पहाड़ी के दर्शन करते समय कौन विदेशी यात्री भावुक होकर रो पड़ा था? तो दोस्तों वह जो था वह था दोस्तों Fahien. Option number B correct answer हो जाएगा फाहियान। दोस्तों आप लोग को हमें जो है कमेंट बॉक्स में यह बताना है दोस्तों कि फाहियान जो है किसके शासनकाल में भारत आए थे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों बिहार की यात्रा करने वाला पहला अंग्रेज यात्री कौन था? तो दोस्तों वह था दोस्तों रॉल रॉल्फ फिच था। कौन था दोस्तों? रॉल्फ फिच था। Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों कौन सा विदेशी यात्री वर्णन करता है कि पटना के लोग जमीन खोद खोद कर सोने की खोज करते हैं?
तो दोस्तों इसका भी आंसर हो जाएगा option number C Ralph Fitch. चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आगे। इसमें करा दोस्तों, ये मैं कहाँ चले आया, एक मिनट दोस्तों, चलिए इसमें करा दोस्तों, कौन सी विदेशी यात्री वर्णन करता है कि पटना के लोग जमीन खोदकर सोने की खोज करते हैं? तो दोस्तों यह जो है क्वेश्चन तो हो गया था, इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा रॉल्फ फिच। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें करा दोस्तों, बिहार के प्राचीन व नवीन नगरों के युग्मों में से कौन सा युग्म जो है गलत है? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number D Vaishali, option number D correct answer हो जाएगा वैशाली। इसमें करा दोस्तों, बिहार के मिथिला क्षेत्र का प्रसिद्ध विद्वान जिसे मीमांस एवं वेदांत दर्शन के प्रति उल्लेखनीय योगदान दिया, उस व्यक्ति का क्या नाम है दोस्तों? और आप लोग के सामने जो है ऑप्शन दिया हुआ है ऊपर। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number D Mandan Mishra, option number D correct answer हो जाएगा मंडन मिश्र। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों पटना संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि पटना संग्रहालय की स्थापना जो है 1917 ईस्वी में हुई थी। Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार, बिहार में कहां पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना की गई है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना जो है वह नालंदा में भी की गई है, वैशाली में भी की गई है और बोधगया में भी की गई है, यानी कि ए बी और सी जो है यह तीनों सही है, लेकिन ऑप्शन नंबर डी जो है भागलपुर में नहीं की गई, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है वर्ष 1956 में राज्य पुनर्गठन के साथ बिहार में कितने जिले थे? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number option number D correct answer हो जाएगा, सत्रह जिले थे, सत्रह जिले थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आगे। इसमें करा दोस्तों, बिहार की वर्तमान सीमा व क्षेत्र बिहार को कब प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों उसको जो है प्राप्त हुआ है दोस्तों 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। Option number C correct answer हो जाएगा 15 नवंबर 2000 को। इसमें करा दोस्तों, वर्ष 1956 में राज्यों के पुनर्गठन के क्रम में बिहार के किस जिले के कुछ क्षेत्र जो है पश्चिम बंगाल को हस्तांतरित किए गए? और दोस्तों ऑप्शन जो है आप लोग के सामने दिया दोस्तों भागलपुर एवं मुंगेर, और ऑप्शन जो है नीचे दिया हुआ दोस्तों जमुई, पूर्णिया, और पुरुलिया। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पूर्णिया भी होगा और पुरुलिया भी होगा, यानी कि इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी और डी दोनों हो जाएगा। तो इसका आंसर एक से अधिक सही आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आगे। इसमें करा दोस्तों, निम्न में से कौन से फिल्म कलाकार जो है बिहार से संबंधित नहीं हैं? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि आशुतोष राणा यह जो है बिहार से संबंधित नहीं है, और जो भी दिया हुआ है शत्रुघ्न सिन्हा, मनोज बाजपेयी और शेखर सुमन, वह जो है सभी बिहार के ही कलाकार हैं। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार की प्रथम फिल्म पुनः यानी कि पुनर्मिलन का निर्माण किसने किया था? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number C Maharaja Bhupendra Narayan Singh, option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार के किसी भी आंचलिक भाषा में बनने वाली फिल्म थी। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हे गंगा मैया तोहरे पियरी चढ़ेबो, option number B correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर आगे देखिए दोस्तों, इसमें कह रहा है किस हॉलीवुड फिल्म को भोजपुरी भाषा में डब कर रिलीज किया गया है? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number B Spiderman three. Spiderman three जो जो है दोस्तों इसको जो है भोजपुरी भाषा में भी डब किया गया है। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number C Spiderman three. दोस्तों इसको जो है भोजपुरी भाषा में भी डब किया गया है, option number B correct answer हो जाएगा स्पाइडरमैन। चलिए क्वेश्चन जो है दोस्तों और आगे दिया है दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों बिहार के प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन थे? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number C Abdul Gafoor थे। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार के प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री कौन थे? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number A Bhola Prasad Shastri. Question number आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार की वह भाषा जो संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को हमने आप लोगों को बताया दोस्तों, तो इसका answer option number D correct answer हो जाएगा मैथिली। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों बेरिया नामक जनजाति बिहार में कहां पाए जाते हैं? बेरिया नामक जनजाति। चलिए दोस्तों तो इसका जो है आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका जो है दोस्तों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Munger. Option number A correct answer हो जाएगा Munger. Question number question number आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार के प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन थे?
तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा option number B, Vijay Shankar Dubey थे। कौन थे दोस्तों? विजय शंकर दुबे थे। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें करा दोस्तों प्रथम भोजपुरी फिल्म अवार्ड समारोह का आयोजन कहाँ में हुआ था? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुंबई में हुआ था। Option number C correct answer हो जाएगा मुंबई। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है प्रथम बिहार ग्लोबल मीट सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? इसका आंसर जो है दोस्तों आप ऑप्शन नंबर सी हो, हो जाएगा नालंदा। इसका जो है दोस्तों दोस्तों इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा Patna. Option number C correct answer Patna हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, मुख्यमंत्री बनने के बाद श्री नीतीश कुमार की पहली विदेशी यात्रा कहाँ थी? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मॉरिशस की। Option number A correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे करा दोस्तों, बिहार की राजकीय मछली घोषित किया गया है और ऑप्शन जो है दोस्तों आप लोग के सामने जो है दिया हुआ है। चलिए तो इसका जो है दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, गेस कीजिएगा इसका आंसर। तो दोस्तों इसका जो है आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी देसी मांगूर को। Option number C correct answer हो जाएगा देसी मांगूर को। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार देश का प्रथम राज्य है जिसकी मंत्री परिषद की बैठक गांव में हुई है। यह बैठक किस गांव में हुई थी? तो वह जो है दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बड़बीघा बेगूसराय में हुई थी। Option number B correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार सरकार ने किसे राज्य का राजकीय वृक्ष घोषित किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पीपल को। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है बिहार में सामाजिक सुधार, बाल विवाह बंदी एवं दहेज बंदी के पक्ष में मानव श्रृंखला का आयोजन कब किया गया था? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 21 जनवरी 2018 को। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को जो है दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही शानदार लगा होगा। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को जो है याद कर लीजिएगा और शाम सात बजे आना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। शाम सात बजे आप लोग का जो है लाइव टेस्ट लिया जाता है। और दोस्तों जो जो आप लोग को होमवर्क मिलता है दोस्तों उसको जो है याद किया कीजिए, ठीक है। जय हिंद दोस्तों।